दोस्तो आज हम आपको कुछ ऐसे स्कैरी वीडियो पूटेज दिखाने जा रहा है जो अगर CCTV कैमरे में रिकॉड ना होता तो कोई एक नहीं नहीं करता वीडियो को लाश्ट तक चोरूर देखना दोस्तो एक वीडियो चाइना की एक ग्रॉसरी श्टोर की है जहां आप देख सकते हैं कि एक महिला श्टोर में समान खरिदने के लिए आई है लेकिन फिर आचानक से एक चीजे गिर जाते है जीसे देखने के बाद एक चाइनिस महिला उसे फिलोर से उठा कर सेल्फ में राकने के लिए जाते है लेकिन जैसे ही एक महिला उस चीज को उठा कर राकते है तब ही एक महिला आचानक से बहुत आजीब तरह से हरकतों करना शुरू कर देती है उस महिला को देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई आदरिस्त ताकत ने उसे कपचा कर लिया है फिर कुछ लोगों ने उनको सांध कराने की कोशिस करते है और एकदम लास्ट में उस महिला ने जोर से चिलाते है और फिर आप देख सकते है कि कोई आजिव सी सकती ने उस टोर की इस अबजेक्ट को जोर से हिला कर चला चाता है दोस्तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके राय हमें कमेंट करके बाताना बिलकुल भी ना पुले नमबर टू नमबर टू पर जो वीडियो हम आपको दिखाने जा रहा है वो एक डोर बेल वीडियो है जिसे फैंटासी वर्ल्ट नाम के एक यूट्यूवर ने यूट्यूब में आपलोट किया था जिसमें आप देख सकते है कि एक सफित साया उनके डोर बेल के कैमेरा में कैद हो गया है दोस्तो वीडियो को देखने के बाद आपको क्या लगते है कि ये रियल है या फिर एडिट किये हुए आप हमें कमेंट करके बाताना बिल्कुल भी ना फुले नमबर थ्री दोस्तो एग वीडियो पेरानॉर्मल नाइट मेर नमके एक यूट्यूबर ने यूट्यूब में आपलोड किया था जिसमें एक लड़की आपने पीता को काई दिनों से ए बोलते थे कि उनके रूम में मीटनाइट में कुछ पेरानॉर्मल एक्टिविटीज और क्रिपी नॉइस सुनाई देती है फिर ड़की ने उस लड़की की रूम में एक CCTV कैमेरा को लगाया था और आप खोदी देख सकते है कि उस CCTV कैमेरा में क्या रेकोड हुआ था पहले उस रूम में एक आजिब सी साउंड होती है फिर इस लड़की ने निंज से उठ जाती है और फिर आचानक से ये बास्केट बॉल उपर से कीर जाते है फिर ये लड़की रूम के लाइट आन करती है और वहाँ क्या छीपा है ये देखने के लिए जाते है और फिर आचानक से ये लड़की बहुत डार जाते है और वहाँ से दोर के भाग जाते है और अगर आप ऐसे ही वीडियो देखना चाते है तो इस वीडियो को लाइक कमेंट से यार करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को दाबाना बिल्कुल भी न भुले और दोस्तो वीडियो को पुरा देखने के लिए आपको बहुत बहुत दुन्यवाद